हेलो जी, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। ये जो मैं आज उसी खेत में हूं जिस खेत में हमने पलारी को जला दिया था। दो कारण से मैंने पलारी को जलाया था। पहला कारण था इसमें जो बीपीएच था वो ख़त्म हो जाए, और दूसरा कारण था कि जो हमारी धान की जो जर्मिनेशन हुई थी, हमारी जो धान जो झड़ा हुआ था उसकी जर्मिनेशन न हो, उसके लिए मैंने जो है पलारी को जलाया था। कुछ स्थिति में उसका रिजल्ट मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ। जैसे कि मेरा पहला जो कारण था बीपीएच, वो तो पूरी तरीके से ख़त्म हो गया, लेकिन मैंने जो दूसरा कारण के लिए जो जलाया था, जो कि धान की जर्मिनेशन न हो, वहाँ पे मैं पूरी तरीके से फेल हो गया हूँ। वो मैं आज आपको दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं उस खेत में हूँ जिस खेत में हमने जलाया हुआ था। धान जो है काफ़ी मात्रा में झड़ा हुआ था, जो कि आपको नज़र आ रहा होगा। अभी जो देख रहे हैं, जो पलारी जलाने के बावजूद भी जो है धान किस तरीके से जर्मिनेट हुआ है, आप पूरा खेत को देख सकते हैं। कुल मिला के जो पलारी जलाने से धान की जर्मिनेशन को रोकना, ये बहुत ही गलत सिद्ध साबित हुआ और इसमें मैंने काफ़ी ज़्यादा नुकसान में गया। और पलारी जलाने के बावजूद भी आप देख रहे हैं कि इसमें कितना ज़्यादा जर्मिनेशन हुआ था। मैंने पलारी जलाने के बाद इसमें पानी भर दिया था 24 घंटे के लिए, ताकि जो बचे हुए हैं वो जर्मिनेट हो जाए, लेकिन इसमें कुछ उल्टा ही हो गया। जो जले हुए भाग में भी आप देख रहे हैं कि पलारी जो है, मतलब कि जो जर्मिनेशन धान का हो गया है। कुल मिला के देखा जाए तो अगर धान की जर्मिनेशन रोकने के लिए पलारी को जलाना बहुत ज़्यादा गलत सिद्ध साबित हुआ। अगर आप ऐसे सोचते हैं अगले बार कभी भी, तो इसका आप याद रखिए कि जो धान की जर्मिनेशन को आप रोकने के लिए पलारी जलाने से कोई असर नहीं होता है। आप धान को जला भी दें पलारी को, तब भी जो है धान का जर्मिनेशन लगभग जो है 80 से 90 प्रतिशत तक हो ही जाता है। अगले बार अगर जो है, अगर आप पलारी जलाने का सोच रहे हैं खासकर धान की जर्मिनेशन रोकने के लिए, तो ऐसे न करें। अगर आपके पास अन्य जो कारण है, जैसे कि आपके ब्लास्ट लगा हुआ है, बीपीएच है, कुछ अलग समस्याएं दिख रही है, तो आपको पलारी जलाना उचित हो सकता है। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। आपका क्या राय है नीचे में कमेंट जरूर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।